आउटलाइन पे क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं, पर ये जो आउटलाइन आ रही है।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, आपको ये तो पता ही होगा कि यूट्यूब वीडियो के लिए जो आपका थंबनेल होता है, टाइटल होता है और टैग्स होते हैं कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। पर आपको शायद ये नहीं पता कि एक और चीज़ होती है जो यूट्यूब वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और उसका नाम है सब्सक्राइब एनिमेशन। जैसा कि आपको मेरी इस वीडियो में अभी दिख रहा होगा, इस तरीके का सब्सक्राइब एनिमेशन आपको बनाना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इससे सबसे बड़ा फ़ायदा आपका ये है कि जो भी व्यूअर्स आपकी वीडियो को देखते हैं ये उनको रिमाइंड कराता रहता है, उनको याद दिलाता रहता है कि अगर उन्होंने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपके चैनल को सब्सक्राइब करें, और इससे आपके सब्सक्राइबर्स भी बढ़ते हैं और आपके ऑडियंस के साथ एंगेजमेंट भी बढ़ती है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन का ही यूज़ करके इस तरीके का सब्सक्राइब एनिमेशन बना सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो इसको शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहला कमेंट आया था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, प्लीज़ जाके इनको सपोर्ट कीजिए और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो प्लीज़ जाके वहाँ से भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें पूरा सपोर्ट करें। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो सब्सक्राइब एनिमेशन बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है काइन मास्टर। तो मैं सिंपल इस काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं। तो फ्रेंड्स, ये होम स्क्रीन खुल जाती है इसकी। उसके बाद हमें यहाँ पे ये प्लस का जो आइकन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से हमें साइज सेलेक्ट करना है और उसके बाद ये गैलरी में से सिलेक्ट करने को कहता है। तो मैं एक टेम्पलेट इसमें डाल लेता हूँ इसे सिलेक्ट करके। तो मैंने ये टेम्पलेट सेलेक्ट कर लिए यहाँ पे, ठीक है। ये टेम्पलेट आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं, कॉपीराइट फ्री है ये, ठीक है। तो यहाँ पे कर्सर बिल्कुल आगे लेके आ जाएंगे, यहाँ मैंने यहाँ पे ले आया बिल्कुल इसे जीरो जीरो पॉइंट पे, और उसके बाद हम यहाँ पे अपना लोगो लगाएंगे। यहाँ पे लेयर पे क्लिक करेंगे और हम मीडिया से अपने लोगो इसमें इंसर्ट करेंगे। तो मैं कर देता हूँ जल्दी से, ये मेरा लोगो आ गया। इसका साइज मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। उसके बाद हमें इस वाले ग्रीन स्क्रीन जो है इसको थोड़ा सा आगे करना है यहाँ तक, जहाँ तक ये पूरा वाइट वाला बॉर्डर जो है ये, ये सेक्शन पूरा अच्छे से दिखाई दे। उसके बाद हमें इसको पकड़ के इसके ऊपर ले आना है, यहाँ पे लगाना है हमें इसे, ठीक है। अच्छे से सेट कर देना है इस तरीके से। बाहर क्लिक करके देख सकते हैं आप, बराबर लगना चाहिए। उसके बाद हम इस लोगो के अंदर एनिमेशन लगाएंगे। तो इसमें यहाँ पे इन लोगों को सिलेक्ट कर लेंगे पहले और फिर इन एनिमेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको जो एनिमेशन इसमें लगाना है वो लगाना है स्लाइड अप का।
इस तरीके से, ठीक है। इन एनिमेशन स्लाइड अप लगाएंगे, उसके बाद उसे डन कर देंगे और इसको सिलेक्ट करके दोबारा यहाँ पे आउट एनिमेशन लगाएंगे और आउट एनिमेशन में आपको लगाना है स्लाइड डाउन का, इस तरीके से, ठीक है। इसको भी डन कर देना है और इसकी जो स्पीड है वो वन ही रखनी है, मतलब स्पीड कुछ नहीं छेड़ना, बस आपको इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन में स्लाइड अप स्लाइड डाउन जैसे मैंने बताया है उस तरीके से लगा देना है, ठीक है। ये लगा दिया। उसके बाद हम यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखेंगे, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसको बिल्कुल आगे ले आना है, बिल्कुल आगे ले आए इसको मैं। उसके बाद लेयर पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं टेक्स्ट लिखना है इसमें, तो टेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पे मैं टेक्स्ट लिखूंगा अपने चैनल का नाम, ठीक है, vikas31tech मैंने लिख दिया, ओके कर देंगे। उसके बाद हमें इसका कलर चेंज करना है, तो यहाँ पे ये कलर का वाइट जो आपको ये दिख रहा है ये कलर का ही ऑप्शन होता है, इस पे क्लिक करके मैं इसे यहाँ से रेड कर दूंगा और यहाँ पे डन कर दूंगा, तो ये रेड कलर हो गया, आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें फिर से अपने इस आइकन को आगे लेके आना है और यहाँ तक ये अच्छे से दिखाई दे, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे वापस यहाँ पे रखना है और इसके साइज को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है, बड़ा छोटा करके इस तरीके से। बाहर क्लिक करके देखेंगे इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे फिर से इस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और इसका फॉन्ट स्टाइल हमें चेंज करना है, तो यहाँ से हम नीचे रोबोटो ब्लैक सेलेक्ट करेंगे, ये वाला, तो आप देख सकते हैं ये रोबोटो ब्लैक है, इसको सिलेक्ट कर लेंगे हम और यहाँ से डन कर देंगे, तो ये रोबोटो ब्लैक हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे हमें आउटलाइन पे क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं, पर ये जो आउटलाइन आ रही है पीछे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गया, तो यहाँ से इसका वेट कम कर देंगे हम, इसे आप चार पाँच पे रख सकते हैं, ठीक है। मैं पाँच पे कर देता हूँ, डन कर देंगे। उसके बाद फिर से टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से नीचे आना है और यहाँ पे आपको शेडो देनी है, शेडो को यहाँ से इनेबल कर देंगे, तो ये आप देख सकते हैं इसके पीछे एक शेडो सी आपको दिखाई दे रही है और डन कर देंगे, तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद इसमें भी हम एनिमेशन लगाएंगे, दोबारा से टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, इन एनिमेशन लगाएंगे, स्लाइड अप, ठीक है। उसके बाद इसमें आउट एनिमेशन लगाएंगे, आउट एनिमेशन पे क्लिक करके नीचे स्लाइड डाउन, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद डन कर देंगे और मैं आपको एक बार इसे अब प्ले करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस कर्सर को बिल्कुल आगे ले आया और उसके बाद हम यहाँ से प्ले पे क्लिक करेंगे, अभी आप ये देख रहे हैं जो लास्ट में है वो पहले चला जा रहा है, तो हमें क्या करना है, इस वाले जो टेक्स्ट है और इसका जो यहाँ पे ये लास्ट तक आ रहा है, जो स्क्रीन है वो यहाँ तक है, तो हमें इन दोनों को यहाँ तक कर लेना है। वो कैसे करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा सा बाहर की तरफ खींच देंगे, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और फिर इस पे भी क्लिक करेंगे और इसको भी थोड़ा सा बाहर खींच देंगे इस तरीके से। तो अब इसको दोबारा स्टार्टिंग से चला के दिखाता हूं मैं। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बन गया ये। तो जब ये आप अपनी वीडियो में लगाएंगे तो ये green screen तो क्रोमा की से हट जाएगी और आपका ये जो आइकन है, ठीक है, जो सब्सक्राइब एनिमेशन है वो बनके तैयार हो गया है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो के लिए सब्सक्राइब एनिमेशन मोबाइल फ़ोन से ही काइनमास्टर एप्लीकेशन की मदद से दो मिनट के अंदर ही बना सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे ये आप जो सेव का ऑप्शन देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ से ये साइज सेलेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। सिंपल आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और ये वीडियो जो है वो आपकी बनके तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से आप सब्सक्राइब एनिमेशन बना सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही काइनमास्टर एप्लीकेशन का यूज़ करके ही आप अपने वीडियो के लिए एक सब्सक्राइब एनिमेशन बना सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.